Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelfth. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहां पर आपको cbse बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Bihar board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं। ई बुक्स एंड E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमित कौर एंड मैं हूँ आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज मैं आपके लिए क्या लाई हूँ, आज मैं आपके लिए लाई हूँ square trick from 1 to 1000। जैसे कि स्टूडेंट्स को स्क्वायर निकालने में दिक्कत होती है तो उसके लिए वो मुझे कमेंट करते हैं कि मैम कोई ट्रिक बताइए, तो आज मैं आपके लिए वही ट्रिक लेकर आई हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो अगर स्क्वायर निकालने की बात करी जाए, अगर छोटा कोई नंबर दे के रखा है, 1 का स्क्वायर निकालना है 1 निकलेगा, 2 का स्क्वायर निकालना है 4 निकलेगा, 3 का स्क्वायर निकालना है 9 निकलेगा। ये तो आप इजीली निकाल लेते हो क्योंकि छोटे नंबर से। लेकिन अगर क्वेश्चंस में दे के रखे होते हैं बड़े नंबर तो आप डर जाते हो, आपको निकालना नहीं आता, ठीक है। जैसे कि अगर आपको दे के रखा हुआ है 63 एंड बोला जाए कि 63 का स्क्वायर निकालना है, क्या बोला जाए आपसे कि 63 का स्क्वायर निकालना है, तो आप क्या करने बैठते हो, 63 मल्टीप्लाई बाय 63। लेकिन अब आपको ऐसा करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं आपके लिए लाई हूँ शॉर्ट ट्रिक, ठीक है। अभी हम क्या देखेंगे, अभी हम देखेंगे वन टू लेकर वन टू लेकर 99 के नंबर्स में हम स्क्वायर ट्रिक कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। एंड then फिर हम 3 डिजिट्स वाले की भी स्क्वायर ट्रिक देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करें 63 की, तो करना क्या है, सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, 3 का स्क्वायर करेंगे। लास्ट डिजिट क्या है, 3 है, 3 का स्क्वायर करेंगे। 3 का स्क्वायर क्या होता है, 3 का स्क्वायर होता है 9, लेकिन हमें 9 नहीं लिखना, हमें 0 9 लिखना है, हमें 2 नंबर चाहिए। लेकिन अगर यहाँ पे 5 होता एंड 5 का स्क्वायर निकाल रहे होते तो वो तो 25 आता, वो ऑलरेडी 2 डिजिट है। लेकिन 3 का स्क्वायर निकालने पे सिर्फ सिंगल डिजिट 9 आ रहा है, इसलिए हमने आगे 0 लगा दिया ताकि 2 डिजिट्स बन जाए, ठीक है। इतना आगे समझ में। फिर क्या करना है, फिर अब हमें <clears throat> अब हमें क्या करना है, अब हमें 6 का स्क्वायर निकाल लेना है, ठीक है। 6 का स्क्वायर निकालेंगे तो क्या आएगा, 6 का स्क्वायर निकालेंगे 36 आएगा। क्या आएगा, 6 का स्क्वायर निकालने पे 36 आएगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिख देंगे 3609। तो क्या 63 का स्क्वायर 3609 है? बिल्कुल नहीं, अभी और भी बचा है। क्या करना है, अब हम क्या करेंगे, 6 मल्टीप्लाई बाय 3 मल्टीप्लाई बाय 2 कर देंगे। 6 थ्री ज़ा कितना होता है, 6 थ्री ज़ा 18 होता है।
एंड एटीन टू ज़ा कितना होता है, एटीन टू ज़ा होता है थर्टी सिक्स। तो अब हम क्या करेंगे, सिर्फ लास्ट डिजिट छोड़नी है एंड थर्टी सिक्स को हम यहाँ पर लिख देंगे एंड हम कर देंगे यहाँ पर ऐड, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर नाइन आएगा, ज़ीरो प्लस सिक्स सिक्स होगा, सिक्स प्लस थ्री कितना हो जाएगा नाइन, एंड यहाँ पर क्या आ गया, थ्री आ गया। तो इसका मतलब क्या है, सिक्सटी थ्री का जब हम स्क्वायर करते हैं तो आंसर क्या आता है, थ्री नाइन सिक्स नाइन। एंड ये हमने कैसे किया, ये हमने शॉर्ट ट्रिक से किया, वो भी बिना सिक्सटी थ्री को सिक्सटी थ्री से मल्टीप्लाई करके, ठीक है। आ गया समझ में। ऐसे हम कोई भी नंबर ले सकते हैं, ठीक है। एक और नंबर लेके देखते हैं, एट्टी सेवन का स्क्वायर करके देखते हैं, ठीक है। क्या करेंगे, सबसे पहले तो सबसे पहले हम कर देंगे सेवन का स्क्वायर। तो सेवन का स्क्वायर कितना आएगा, सेवन का स्क्वायर आएगा फोर्टी नाइन, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, फिर हम कर देंगे एट का स्क्वायर, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, फिर हम कर देंगे एट का स्क्वायर। तो जब हम करेंगे एट का स्क्वायर तो क्या आएगा यहाँ पे, एट का स्क्वायर करने पे यहाँ पे आंसर आ जाएगा सिक्सटी फोर, ठीक है। तो हमें क्या नंबर्स मिल गए, सिक्स फोर फोर नाइन, ठीक है, ये नंबर्स मिल गए। अब हमें क्या करना है, अब हम eight multiply by seven multiply by two कर देंगे। एट सेवन का कितना होता है, फिफ्टी सिक्स, एंड जब हम करते हैं फिफ्टी सिक्स को टू से मल्टीप्लाई तो आंसर क्या आता है, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी यहाँ पे, टू फाइव ज़ा टेन, टेन प्लस वन कितना होगा, टेन प्लस वन इलेवन हो जाएगा। तो आंसर क्या आ रहा है, वन वन टू। अब हम क्या करेंगे, लास्ट डिजिट छोड़ के यहाँ पर हम लिख देंगे वन वन टू, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें ऐड कर देना है। तो यहाँ पर आएगा नाइन, फोर प्लस टू कितना हो जाएगा सिक्स, फोर प्लस वन कितना होगा फाइव, एंड सिक्स प्लस वन कितना हो जाएगा सेवन। इसका मतलब क्या है, हमारा आंसर आ रहा है सेवन फाइव सिक्स नाइन। इसका मतलब है जब हम एटी सेवन का स्क्वायर करेंगे तब भी आंसर क्या आएगा, सेवन फाइव सिक्स नाइन आ जाएगा। एंड ये हमने कैसे किया है, बिना एटी सेवन को एटी सेवन से मल्टीप्लाई करते हुए शॉर्ट ट्रिक से कर दिया है, ठीक है। इतना आ गया समझ में। ट्रिक अच्छी लग रही है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर देना है, ठीक है। एक नंबर मैं आपको देती हूँ, अब आपको निकालना है, आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। होमवर्क क्या है, आपको निकालना है सेवेंटी नाइन का स्क्वायर, ठीक है। ये क्या है, ये है आपके लिए होमवर्क एंड आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि आंसर आपका क्या आया है एंड आपको ये ट्रिक कैसी लग रही है, ठीक है। अभी आप क्या कीजिए, अभी आप जल्दी से इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? चलिए अब हम देखते हैं कि थ्री डिजिट नंबर्स के हम स्क्वायर कैसे निकालेंगे, ठीक है। अभी तक हमने क्या देखा, टू डिजिट नंबर्स के हम स्क्वायर कैसे निकालेंगे, वो भी शॉर्ट ट्रिक से। अब हम देखेंगे थ्री डिजिट नंबर के स्क्वायर कैसे निकालेंगे। मतलब अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम देख लेते हैं हंड्रेड से लेकर नाइन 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 तक के स्क्वायर हम कैसे निकाल सकते हैं। कोई भी रैंडम नंबर उठा लेते हैं हम, जैसे कि वन वन टू, और हमसे बोला जाए कि हमें क्या करना है, वन वन टू का स्क्वायर निकालना है। तो क्या हम वन वन टू को वन वन टू से मल्टीप्लाई करने बैठेंगे? नहीं, हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे हमारी शॉर्ट ट्रिक। उसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए हम देखेंगे वन वन टू किसके पास में आता है, किसके नियरेस्ट आता है। तो हमें दिख रहा है वन वन टू हंड्रेड के नियरेस्ट आता है, है ना, यही दिख रहा है हमें। हमें पता है अगर हम वन वन टू में से माइनस ट्वेल्व कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा, हंड्रेड मिल जाएगा। और हमें ये भी पता है हंड्रेड में हम प्लस ट्वेल्व कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा, वन वन टू मिल जाएगा। तो अब हम वही करेंगे, हम वन वन टू माइनस क्या करेंगे, ट्वेल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा हंड्रेड। अब वन वन टू प्लस ट्वेल्व कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, वन ट्वेंटी फोर मिल जाएगा। बीच में हम लगा देते हैं मल्टीप्लिकेशन का साइन, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब यहाँ पर हमने क्या किया है, minus twelve and plus twelve किया है, तो हम क्या करेंगे, अब ट्वेल्व का स्क्वायर कर लेंगे, ठीक है। ट्वेल्व का स्क्वायर तो ईजी है, हमें पता ही है ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होता है, वन फोर्टी फोर। तो वन फोर्टी फोर को हम साइड में लिख लेते हैं, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब हमें क्या करना है, अब यहाँ पर हम हंड्रेड तो लेकर आए हैं, लेकिन हम हंड्रेड को हटाएंगे। कैसे हटाएंगे, हमें कैंसिल आउट करना है तो हम क्या कर देंगे, डिवाइडेड बाय हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर अगर टेन होता तो हम डिवाइडेड बाय टेन करते, एक ही ज़ीरो दिखता तो हम एक ज़ीरो को हटाने के लिए नीचे डिनोमिनेटर में भी एक ज़ीरो लेकर आते, लेकिन यहाँ पर हमें दो ज़ीरो दिख रहा है तो हमने क्या किया, दो, दो ज़ीरो डिनोमिनेटर में लिख लिए हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस दो ज़ीरो से इस दो ज़ीरो को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे। और हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पर हमने दो ज़ीरो लिए थे, तो अब हम क्या करेंगे, लास्ट के दो डिजिट उठाएंगे, सिर्फ और सिर्फ हमें दो डिजिट उठाने हैं, वो भी यहाँ के, ठीक है। आया समझ में। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम लिख देंगे वन ट्वेंटी फोर जो कि यहाँ पे बच ही रहा है, एंड यहाँ पर हम क्या ले लेंगे, यहाँ पर यहाँ से हम ले रहे हैं दो डिजिट, तो यहाँ पर हम लिख देंगे फोर्टी फोर। लेकिन यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ पर वन तो बच रहा है, तो अब हम क्या करेंगे, फोर्टी फोर यहाँ पे ले लिया एंड वन को हम लिख देंगे यहाँ पर एंड ऐड कर देंगे फोर में, मतलब हमारा आंसर क्या आ रहा है, one two five four four. क्या आंसर आ रहा है हमारा, वन टू फाइव फोर फोर हमारा आंसर आ रहा है। इसका मतलब क्या है, जब हम वन वन टू का स्क्वायर करते हैं तो हमारा आंसर क्या आता है, वन टू फाइव फोर फोर हमारा आंसर आ जाता है, ठीक है। इतना आ गया समझ में आया है तो आप इसे भी नोट डाउन कर लीजिए। फिर एक और रैंडम नंबर उठाएंगे एंड उसका भी स्क्वायर हम करके देखेंगे, ठीक है। चलिए नोट डाउन कर लिया। अब एक और रैंडम नंबर उठा लेते हैं, ठीक है। क्या लेंगे अब हम, अब हम ले लेते हैं नाइन एट्टी सेवन, ठीक है। नाइन एट्टी सेवन का अगर हमसे बोला जाए हमें करना है स्क्वायर, तो क्या हम नाइन एट्टी सेवन को नाइन एट्टी सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे? बिल्कुल नहीं। हम क्या करेंगे, शॉर्ट ट्रिक को अप्लाई करेंगे, ठीक है। शॉर्ट ट्रिक में हमने क्या देखा था, हमें चाहिए नियरेस्ट नंबर, तो हम देख पा रहे हैं ये जो नाइन एट्टी सेवन है ना, ये थाउजेंड के नियरेस्ट है, है बिल्कुल है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हमें पता है नाइन एट्टी सेवन में अगर हम कर देते हैं प्लस थर्टीन, क्या कर देते हैं हम, प्लस थर्टीन कर देते हैं, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, थाउजेंड आ जाएगा। एंड थाउजेंड में अगर हम माइनस थर्टीन कर देते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, नाइन एट्टी सेवन आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पर हम लिख देंगे, सबसे पहले तो क्या लिख देंगे हम कि हम क्या कर रहे हैं, नाइन एट्टी सेवन में जब प्लस थर्टीन कर रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है, हमें मिल रहा है यहाँ पे थाउजेंड। क्या मिल रहा है हमें यहाँ पे, थाउजेंड मिल रहा है। मल्टीप्लाई बाय, अब जब हम नाइन एट्टी सेवन में माइनस थर्टीन कर रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है, सेवन माइनस थ्री करेंगे तो कितना आएगा यहाँ पे फोर, एट माइनस वन करेंगे तो आंसर आएगा यहाँ पे सेवन, एंड यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर नाइन आ जाएगा। क्या आ रहा है आंसर, नाइन सेवेंटी फोर आ रहा है, ठीक है। इतना कर लिया। फिर मैंने आपको क्या सिखाया था, जिस नंबर को हम प्लस थर्टीन या माइनस थर्टीन कर रहा है उसका, उसका हम क्या कर देंगे, उसका हम स्क्वायर कर देंगे, ठीक है, और साइड में लिख देंगे। तो हमें पता है थर्टीन का स्क्वायर क्या होता है, वन सिक्सटी नाइन होता है। क्या पता है हमें, थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, वन सिक्सटी नाइन होता है। फिर मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको बताया था यहाँ पर जितने ज़ीरो लिए हैं उतने हमें कैंसिल आउट भी करने पड़ेंगे। तो हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर में थाउजेंड ले लेंगे, मतलब तीन ज़ीरो ले लेंगे, जिससे क्या होगा, जिससे इन तीन ज़ीरो से हम इन तीन ज़ीरो को क्या कर सकते हैं, कैंसिल आउट कर सकते हैं। और जैसे कि हम देख पा रहे हैं हमने क्या किया, यहाँ पर तीन ज़ीरो लिए हैं तो हम तीनों डिजिट को यहाँ पर उठा सकते हैं, मतलब one sixty nine, one sixty nine को हम यहाँ पे उठा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ पर बच रहा है नाइन सेवेंटी फोर एंड यहाँ से हम क्या ले रहे हैं, यहाँ से हम ले रहे हैं वन सिक्सटी नाइन। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, nine seven four one six nine. इसका मतलब क्या है, जब हम नाइन एट्टी सेवन का स्क्वायर करने बैठेंगे तो हमारा आंसर यही आने वाला है, ठीक है। इतना आ गया, समझ में आया है तो आप इसे भी नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। अब ये सोच रहे होंगे आप कि ये क्या है, ये हमने देख लिया जो भी नियरेस्ट आते थे, ठीक है। लेकिन अगर कोई बीच का नंबर दे दिया गया और बोला गया कि उसका स्क्वायर निकालो तो वो कैसे निकालेंगे, उसके लिए भी शॉर्ट ट्रिक है, ठीक है। कोई रैंडम नंबर फिर से उठाते हैं, जैसे कि सिक्स फोर्टी फाइव उठाते हैं एंड हमसे बोला जा रहा है कि हमें क्या करना है, इसका स्क्वायर करना है। तो हम क्या देख पा रहे हैं, ये जो सिक्स फोर्टी फाइव है, या तो हम ये देख लेंगे कि सिक्स हंड्रेड के नियरेस्ट है, है ना, ये देख लेंगे, या फिर हम देख लेंगे कि सिक्स फिफ्टी के नियरेस्ट है। लेकिन ज़्यादा नियरेस्ट किसके है, सिक्स फिफ्टी के है, तो हम सिक्स फिफ्टी लेकर कर लेते हैं, ठीक है। आया समझ में? तो यहाँ पर हम क्या देख पा रहे हैं, जब हम सिक्स फोर्टी फाइव में प्लस फाइव कर देंगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स फिफ्टी आ जाएगा। ऐसे ही सिक्स फिफ्टी में माइनस फाइव कर देंगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स फोर्टी फाइव आ जाएगा, ठीक है। आया समझ में? तो यहाँ पर हम लिख देते हैं जब हम 645 में प्लस फिफ्टी कर रहे हैं, प्लस फाइव कर रहे हैं तो क्या आ रहा है, 650 आ रहा है। मल्टीप्लाई बाय 645 में माइनस फाइव कर रहे हैं तो क्या आ रहा है, 640 आ रहा है, ठीक है। इतना आया समझ में। और हमें क्या करना है, साइड में 5 का स्क्वायर कर देना है, ठीक है। 5 का स्क्वायर कितना होगा, 5 का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे 25, ठीक है। इतना आ गया समझ में। फिर हम क्या करते हैं, हम ज़ीरो रिमूव करते हैं, तो ज़ीरो रिमूव करेंगे, यहाँ पर क्या आएगा, एक ज़ीरो रिमूव करना है तो यहाँ पर एक ज़ीरो आ जाएगा एंड यहाँ पर 1 आ जाएगा, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पर कैलकुलेशन को इजी बनाएंगे। अगर हम यहाँ पर एक ज़ीरो ले रहे हैं तो हमें एक ही नंबर यहाँ पे लेना पड़ेगा, तो हम चाह रहे हैं कि हमारा काम आसान हो जाए, हम दोनों ही डिजिट साथ में उठा लें। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर दो ज़ीरो लगा लेंगे। जब दो ज़ीरो लगाएंगे ना तो क्या होगा, इस ज़ीरो से इस ज़ीरो को हम कैंसिल आउट कर देंगे एंड यहाँ पर हमें दिख रहा है एक ज़ीरो बच रहा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 6.5 हो जाएगा, ठीक है। सिंप्लीफाई करेंगे 6.5 हो जाएगा एंड यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय 640 है। लेकिन पॉइंट की जगह हम इसे कैसे लिख सकते हैं, कैलकुलेशन को और इजी बनाने के लिए हम इसे लिख सकते हैं थर्टीन अपॉन टू। जब हम थर्टीन अपॉन टू करेंगे अल्टीमेटली आंसर क्या आता है, 6.5 ही आता है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, कैंसिल आउट कर देंगे, टू वन ज़ा टू एंड यहाँ पर टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर एंड यहाँ पर ज़ीरो। अब हम क्या करेंगे, अब हम 320 को 13 से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्या करेंगे हम, 320 को 13 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर क्या आएगा, थ्री जीरो ज़ा जीरो, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड यहाँ पर क्रॉस का साइन, वन जीरो ज़ा जीरो एंड वन टू ज़ा टू एंड वन थ्री ज़ा थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर जीरो आएगा, यहाँ पर सिक्स आएगा, nine plus two eleven, one carry यहाँ पर जाएगा, वन प्लस थ्री फोर। तो आंसर क्या आ रहा है यहाँ पर, यहाँ पर आंसर आ रहा है वो 4160 एंड यहाँ से हम क्या करेंगे, 25 को उठाएंगे, ये मैंने आपको पहले ही बोला था, तो यहाँ पर साइड में क्या लग जाएगा, 25। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, 416025 आ रहा है। ये भी हमने शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व कर लिया। 645 को 645 से मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, शॉर्ट ट्रिक से हमारा आंसर यहाँ पे रेडी हो गया, ठीक है। तो आप इसे भी कर लीजिए जल्दी से नोट डाउन। कर लिया नोट डाउन। तो यही थी हमारी आज की ट्रिक। तो आपके लिए एक होमवर्क हो जाए। होमवर्क क्या है, आपको निकालना है 784 का स्क्वायर एंड कमेंट सेक्शन में बताना है आपको शॉर्ट ट्रिक कैसी लगी एंड आपका आंसर शॉर्ट ट्रिक से क्या आ रहा है, सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे होती है हमारी वीडियो कंप्लीट। हमने बहुत ही अच्छे से देख लिया है कि शॉर्ट ट्रिक के थ्रू हम वन टू थाउजेंड तक के स्क्वायर कैसे निकाल सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है एंड ऐसी और वीडियोस देखनी है तो क्या करना होगा, आपको जाना होगा यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना होगा Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट एंड ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड ये रहे हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, Twitter. आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड कर सकते हैं Magnet Brains को फॉलो। Thank you so much.